Hello everyone, this is Advocate Arpita Shukla. Welcome you all to your own channel Target for IQ. Uttarakhand में देखिए रिसेंट एक साल के अंदर जो भी कुछ हुआ है हम उसको इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। Uttarakhand एपीओ के लिए ही नहीं बल्कि ये Uttarakhand के अदर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। देखिए ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को Uttarakhand का एग्ज़ाम है, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको पूरी पूरी वीडियो देखिएगा, स्किप मत करिएगा कहीं भी, क्योंकि मैंने डिटेल में काफ़ी जगहों पे डिटेल भी बताई है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए Uttarakhand जो यहाँ पे क्या है, Uttarakhand के रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में 99 megawatt Singoli Bhatwari hydro electric project complete हो गया है। देखिए क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे आ सकता है कि जो सिंगौली भटवारी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो इसका आंसर होगा रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में। देखिए रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में ही 99 मेगावाट का Singoli Bhatwari hydro electric project complete हुआ है। देखिए क्वेश्चन तो आता है कि ये रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट के बारे में बता दें कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट पे है रुद्रप्रयाग में, तो ये भी आ सकता है कि रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में कौन सा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, तो क्या होगा उसका, सिंगौली भटवारी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। Uttarakhand की एक लाइफस्टाइल मैगजीन लॉन्च की गई है जिसका नाम है डिस्कवर Uttarakhand. क्या नाम है उसका, डिस्कवर Uttarakhand. देखिए क्वेश्चन आ, आ सकता है कि Uttarakhand की कौन सी लाइफस्टाइल मैगजीन है जो क्या बताएगी, Uttarakhand के एस्पेक्ट के बारे में बताएगी, तो आंसर होगा डिस्कवर Uttarakhand. Uttarakhand के इस मैगजीन में Uttarakhand के डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट और डायमेंशन को कवर किया जाएगा, जिससे लोग उसको देखेंगे, उसको पढ़ेंगे उस मैगजीन को, तो Uttarakhand की ओर और आकर्षित होंगे, जिससे वहाँ का टूरिज्म बढ़ने के चांसेस और हैं कि लोग जितना जानेंगे उतना वहाँ पे जाने के लिए उत्साहित होंगे। ठीक है, चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। इसमें क्या है कि नेशनल लेवल पर स्टैंड आउट, एक नेशनल लेवल पर सैंड आर्ट फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया है, ठीक है, और Uttarakhand में हुआ है ये। अब क्वेश्चन आ सकता है कि सैंड आर्ट फेस्टिवल कहाँ ऑर्गेनाइज हुआ है इस साल, तो वो होगा Uttarakhand में हुआ होगा, और ये गंगा रिवर के किनारे पे ऑर्गेनाइज हुआ है। क्वेश्चन आ सकता है ये कौन सैंड आर्ट फेस्टिवल कौन सी रिवर के किनारे में हुआ है, तो ये गंगा रिवर के किनारे में हुआ है, ऑर्गेनाइज हुआ है, और ये मार्च, मार्च अप्रैल के बीच में हुआ है। कितना, मार्च अप्रैल के बीच में ऑर्गेनाइज हुआ। और इसकी थीम की बात करें तो थीम है मिथोलॉजिकल थीम होगी। क्या होगी, मिथोलॉजिकल थीम होगी। और इसकी थीम की और इसमें क्या है, कुंभ फेयर की भी थीम होगी। इसमें मिथोलॉजिकल थीम और कुंभ फेयर की थीम होगी। जैसे हिंदू मिथोलॉजी की को सैंड आर्ट फेस्टिवल के थ्रू दिखाना, दिखाया गया, जैसे महाभारत, रामायण। ये इंडिया का फर्स्ट सैंड आर्ट फेस्टिवल है जिसको Uttarakhand ने ऑर्गेनाइज करा है। क्वेश्चन आ सकता है इंडिया का first art, first sand art festival कहाँ ऑर्गेनाइज हुआ है, तो आंसर होगा Uttarakhand में। और इसकी थीम क्या होगी, मिथोलॉजिकल थीम होगी और कुंभ फेयर की थीम होगी।
और ये भी क्वेश्चन आ सकता है ये किस, कब, कौन सी तारीख को थी? मार्च से अप्रैल के बीच में ऑर्गेनाइज हुआ है और गंगा रिवर के किनारे में ऑर्गेनाइज हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं। Uttarakhand के फोक सॉन्ग को फ़र्स्ट रैंक मिली है। देखिए क्वेश्चन आ सकता है कि कौन से स्टेट के कौन से स्टेट के फोक सॉन्ग को फ़र्स्ट रैंक आई है, तो वो क्या होगी? Uttarakhand की बात करेंगे यहाँ पे। नेशनल आर्ट फेस्टिवल में यहाँ एक मतलब नेशनल आर्ट फेस्टिवल हुआ था, उसमें Uttarakhand ने फ़र्स्ट रैंक हासिल करी है और उसमें गाने वाली जो क्लास नाइन की स्टूडेंट ईशा धामी थी। कौन थी? देखिए ईशा धामी जी ने वहाँ का फॉरेस्ट से रिलेटेड सॉन्ग गाया था। कौन थी? ईशा धामी, और वो थी नाइन्थ क्लास की स्टूडेंट थी। उन्होंने इस फेस्टिवल में फोक सॉन्ग गाया था। और ये कहाँ की रहने वाली हैं? ये रहने वाली हैं बागेश्वर की, बागेश्वर की, ठीक है। इन्होंने फिर वहाँ पे आर्ट फेस्टिवल में सॉन्ग गाया था, जिसकी वजह से Uttarakhand को फ़र्स्ट रैंक उन्होंने हासिल करी है नेशनल आर्ट फेस्टिवल में। नेक्स्ट चलते हैं। Uttarakhand का first international airport Udham Singh district में डेवलप होगा, ठीक है। कहाँ होगा? क्वेश्चन आता है Uttarakhand का फ़र्स्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ सेटअप होगा? वो होगा उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में। और इसको ये न्यू ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट खोलेंगे यहाँ पे। और जो यहाँ पे जो पंतनगर यूनिवर्सिटी है वहाँ से कुछ लैंड ली जाएगी। कहाँ से ली जाएगी? देखिए Uttarakhand में पंतनगर यूनिवर्सिटी है, पंतनगर यूनिवर्सिटी है, जहाँ से उन उस यूनिवर्सिटी से कुछ लैंड ली जाएगी और वहाँ पे न्यू ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बनेगा। क्या बनेगा? न्यू न्यू ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बनेगा, न्यू ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट। और फिर उसमें क्या है, उस ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का देखिए मतलब होता है कि पहले कोई एयरपोर्ट नहीं था वहाँ पे और नई जगह लेकर एयरपोर्ट स्टार्टिंग से बनाया बनाया जाएगा। और क्वेश्चन आ सकता है कि Uttarakhand का फ़र्स्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ बनाया जाएगा? तो, तो देखिए सब कंफ्यूज होंगे देहरादून में, क्योंकि मोस्टली हर चीज़ें देहरादून में तो। लेकिन देखिए कई चीज़ें मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में भी कि उधम सिंह नगर में काफ़ी चीज़ों का डेवलपमेंट हो रहा है। तो यहाँ पे भी क्या होगा, Uttarakhand का फ़र्स्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जाएगा उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं। इंडियन एयरफोर्स योजना बना रही है कि एयर डिफेंस रडार सेटअप करेंगे Uttarakhand के तीन डिस्ट्रिक्ट में। कितनी आईएएफ मतलब Indian air force, Indian air force. और एयर जो इंडियन एयरफोर्स है वो क्या करेगी, वो कोशिश वो यहाँ पे एयर डिफेंस रडार्स तीन डिस्ट्रिक्ट में Uttarakhand की सेटअप करने की बात कर रही है। और क्या है उसमें कि जो रडार का बेसिकली काम यह है कि अगर एयर से कोई भी ऑब्जेक्ट आ रहा है, जैसे मिसाइल हो गई किसी और कंट्री से, तो उसे वो रडार जो होगा ईजिली डिटेक्ट कर लेगा और ये सिग्नल भी दे देगा कि भाई वो मिसाइल यहाँ से वहाँ उस उधर से उस जगह से डायरेक्शन से कोई चीज़ आ रही है, तो इस चीज़ का सिग्नल दे देगा। देखिए दो कंट्री के साथ Uttarakhand का बॉर्डर टच होता है। कौन सी दो कंट्री के साथ Uttarakhand का बॉर्डर टच होता है? और वो है चाइना और नेपाल। क्वेश्चन आ सकता है कि Uttarakhand के पास कौन से कौन से मतलब कंट्री के दो बॉर्डर है, मतलब एक तो चाइना बॉर्डर हो गया और एक नेपाल बॉर्डर, दोनों के साथ ये क्या करता है, कनेक्ट करता है, ये टच करता है। और इन सब की एक्टिविटीज़ को ये जो रडार होगा चेक करेगा और इंडियन एयरफोर्स यहाँ पे एयर स्ट्रिप्स बनाएगी, अपना एयरबेस बनाएगी जिसमें यह रडार लगाए जाएंगे। और ये जो तीन डिस्ट्रिक्ट होंगी वो है, तीन डिस्ट्रिक्ट होंगी हमारी चमोली, पिथौरागढ़, पिथौरागढ़ और उत्तरकाशी। देखो क्वेश्चन आ सकता है कि इंडियन एयरफोर्स अपना एयर डिफेंस रडार कौन सी तीन डिस्ट्रिक्ट में सेटअप करेगा, तो वो हो गए चमोली, पिथौरागढ़ और उत्तरकाशी, ठीक है। और देखिए ये जो देखिए जो तीनों डिस्ट्रिक्ट होंगी ये चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करती है। चमोली चाइना के साथ करती है, पिथौरागढ़ जो है चमोली हमारी चाइना के साथ करती है और पिथौरागढ़ हमारी करती है, पिथौरागढ़ हमारा करता है नेपाल प्लस चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करता है। और बात करें हमारी अगर हम उत्तरकाशी की, और उत्तरकाशी भी हमारा क्या करता है, वो चाइना के साथ बॉर्डर कनेक्ट करता है। और अगर कोई एयरपोर्ट है तो उन्हीं के ग्राउंड को एयरफोर्स के ग्राउंड में बदला जाएगा। यहाँ पे ये कोशिश करी जाएगी अगर कोई वहाँ पे पहले से कोई एयरपोर्ट है तो जो उसका जो मतलब देखिए अगर कोई भी चीज़ हम नहीं डेवलप करते तो वहाँ से कोई गाँव है अगर, तो वहाँ पे हमें करते तो उस गाँव को हटाना पड़ेगा तब होगा, तो उस चीज़ को रोकने से कोशिश करी जाएगी। वहाँ पे अगर कोई भी एयरफोर्स है, एयरफोर्स है तो उसके ग्राउंड को यूज़ करा जाएगा एयरफोर्स के ग्राउंड के तौर पे अगर कोई भी है। और देखिए इसमें क्या है, चिन्याली सुत्तर मतलब चि-, चिन्याली सौर एयरपोर्ट, जिसको माँ गंगा, जिसको क्या कहा गया है, माँ गंगा के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन भी आ सकता है, चिन्याली सौर एयरपोर्ट को हम और क्या कह सकते हैं, उसको माँ गंगा एयरपोर्ट भी कहते हैं। और इसमें और प्लस क्या होगा, जो धरासाऊ एयरपोर्ट है, धरासाऊ एयरपोर्ट उसको, और यहाँ पे बारकोट एयरपोर्ट भी है। कौन सा, बारकोट एयरपोर्ट। देखिए ये तो तीन एयरपोर्ट होंगे, इन तीनों को सिलेक्ट किया गया है जिसके ग्राउंड्स को एयरफोर्स लैंडिंग ग्राउंड बनाया जाएगा। और ये जो एयरपोर्ट है उत्तरकाशी में है। कहाँ है ये एयरपोर्ट, उत्तरकाशी में है ये तीनों एयरपोर्ट। और जो क्या होगा इसमें, ये एयरपोर्ट उत्तरकाशी में, तो यहाँ पे और जो और जो दो डिस्ट्रिक्ट है पिथौरागढ़ और चमोली, टोटल कितने, तीन डिस्ट्रिक्ट में ये रडार सेटअप किए जाएंगे। और कौन-कौन से हमारे तीन, हमारे इसमें और तीन एयरपोर्ट को भी देखा तो चिन्यालीसौर एयरपोर्ट, माँ, जिसको हम माँ गंगा एयरपोर्ट भी कहते हैं, धरासौर एयरपोर्ट और बारकोट एयरपोर्ट को सिलेक्ट किया गया है एयरफोर्स लैंडिंग ग्राउंड के तौर पे। और यहाँ पे उत्तरकाशी में है और दो डिस्ट्रिक्ट जैसे पिथौरागढ़ और चमोली को भी इंक्लूड किया है इसमें। ऑपरेशन गगन शक्ति 2008 में उत्तरकाशी में कंडक्ट किया है। देखिए क्वेश्चन आ सकता है, ये जब बात हमारी इसकी हो रही है तो यहाँ पे ये भी पूछ सकते हैं कि ऑपरेशन गंगा सॉरी गगन शक्ति कहाँ ऑर्गेनाइज हो चुका है 2018 में? तो वो हुआ है उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ हुआ है? उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और इसके लिए उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट को भी सिलेक्ट किया गया है। देखिए क्वेश्चन आ सकता है कि कौन से तीन एयरपोर्ट को सिलेक्ट किया गया है और वो कहाँ के हैं, तो वो कहाँ के? उत्तरकाशी के तीन एयरपोर्ट को सिलेक्ट किया गया है, चिन्यालीसौड़ एयरपोर्ट। और क्वेश्चन भी आ सकता है कि माँ गंगा एयरपोर्ट को के नाम से कौन सा एयरपोर्ट फेमस है, वो है चिन्यालीसौड़ एयरपोर्ट। और धरासाऊ एयरपोर्ट और भारकोट एयरपोर्ट को सिलेक्ट किया गया है, ठीक है। देखिए इस ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है तो इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हम। रमेश पोखरियाल जो हमारे क्या हैं, एजुकेशन मिनिस्टर हैं, वो उनको वो श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी को अवार्ड दिया गया है। कौन सा साहित्य गौरव सम्मान अवार्ड दिया गया है श्री रमेश पोखरियाल जी को। और ये अवार्ड किसके द्वारा दिया? Canadian writer guild of Canada के द्वारा दिया जाता है। इनके पोखरियाल जी को किसके लिए मिला? उनके लिटरेरी वर्क के लिए मिला है। और ब्रिटेन की एक ऑर्गेनाइजेशन ने भी इन्हें अवार्ड दिया है। देखिए वो क्वेश्चन आएगा कि वो कौन से मिनिस्टर हैं जिन्हें साहित्य गौरव सम्मान अवार्ड से नवाजा गया है और उनको और भी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अवार्ड दिया, तो वो होंगे श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी। नेक्स्ट चलते हैं। Uttarakhand government kiwi mission exercise शुरू करेगी और ये कि देखिए सब सपोर्ट किया जाएगा नाबार्ड के द्वारा। जो उत्तराखंड जैसे अरुणाचल प्रदेश में किवी देखिए किवी और फेमस था, तो यहाँ पे भी क्या होगा, किवी को मिशन ऑर्गेनाइज करेगी, इंगेज करेगी, एक्सरसाइज शुरू करेगी और ये सपोर्ट किया जाएगा नाबार्ड के द्वारा। किसके द्वारा सपोर्ट किया जाएगा? नाबार्ड के द्वारा। और अगर अरुणाचल प्रदेश में ये मिशन ऑलरेडी सक्सेसफुल हो गया तो कोशिश होगी, हो सकता है कि अरुणाचल प्रदेश भी यहाँ पे हेल्प करे उत्तराखंड गवर्नमेंट की। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए रन टेम्पल, यहाँ पे ग्रैंड टेम्पल नहीं है, यहाँ पे है रन, रन टेम्पल। उत्तराखंड में रन टेम्पल कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा? सितौंशी में। कहाँ किया जाएगा? सितौंशी में। जो क्या है वो सीता मा, माता की समाधि भूमि है, ठीक है। देखिए एक रन टेम्पल कंस्ट्रक्ट किया जाएगा सितौंशी में, और सितौंशी वो जगह है जहाँ पर सीता माता ने समाधि ली थी, और ये कहाँ है? पौड़ी डिस्ट्रिक्ट में उत्तराखंड के, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आ सकता है कि रन टेम्पल, रन टेम्पल हमारा कहाँ कंस्ट्रक्ट हो रहा है, तो वो हो रहा है पौड़ी डिस्ट्रिक्ट में हो रहा है। और ये भी क्वेश्चन आ सकता है सीता माता ने कहाँ समाधि ली थी, तो वो भी कहाँ ली थी? सितौंशी में ली थी, और वो पौड़ी डिस्ट्रिक्ट में ली थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जो मनीष पंत है, मनीष पंत जी को शाइनिंग अवार्ड केयर अवार्ड मिला है। क्या मिला है? शाइनिंग वर्ल्ड केयर अवार्ड मिला दिया गया है। और ये उत्तराखंड पुलिस में कार्यरत है। कहाँ है? उत्तराखंड पुलिस में कार्यरत है। और ये अवार्ड इंटरनेशनल अवार्ड है, और ये अवार्ड जो इंटरनेशनल सोसाइटी के द्वारा दिया जाता है। ये award being a Covid warrior दिया गया है। किसको दिया गया है? मनीष पंत जी को बीइंग अ कोविड वॉरियर दिया गया है। उन्होंने क्या करा था?
कि ड्यूरिंग कोविड उन्होंने अपने ही सारे खर्चों से मतलब अपने ही पैसों से लोगों को मेडिसिन प्रोवाइड करवाई थी जो सक्षम नहीं थे मेडिसिन। देखिए काफ़ी कोविड टाइम के टाइम पे लोगों का काम बंद हो गया था और काफ़ी जो को, कोविड से ग्रसित लोग थे वो पे नहीं कर पा रहे थे, मेडिसिन उनको नहीं मिल पा रही थी। तो ये मनीष पंत जी ने क्या करा था कि अपने ही पे पैसों से इन्होंने उन वहाँ के लोगों को मेडिसिन प्रोवाइड किया जिन जो सक्षम नहीं थे मेडिसिन खरीदने में और जिनके पास मेडिसिन प्रोवाइड नहीं हो पा रही थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जो Uttarakhand टूरिज्म डेवलपमेंट काउंसिल है उस, उसने क्या करा, उसने एशिया की पहली एकेडमी हैंडपैन से के साथ मिलकर दो दिन का कलरफुल म्यूजिक फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया है। और ये एकेडमी कहाँ है? ऋषिकेश में है, ठीक है। कहाँ ये एकेडमी? ऋषिकेश में हुआ था ये। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। डॉक्टर अमित केसरवानी, देखिए डॉक्टर अमित केसरवानी जी को अबुल कलाम साइंटिस्ट अवार्ड मिला 2020 के लिए और ये फिजिक्स के प्रोफेसर हैं। कौन से? फिजिक्स के प्रोफेसर हैं और ये पंतनगर यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है। कहाँ है ये? पंतनगर यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है। और ये award society of tropical agriculture association के द्वारा दिया गया है। किसके द्वारा दिया गया है? सोसाइटी ऑफ ट्रॉपिकल एग्रीकल्चर। देखिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अबुल कलाम साइंटिस्ट अवार्ड 2021 ईयर के लिए किसको मिला है, तो मिला है डॉक्टर अमित केसरवानी को और ये असिस्टेंट प्रोफेसर है फिजिक्स में पटना पंतनगर यूनिवर्सिटी में। देखिए पंतनगर यूनिवर्सिटी Uttarakhand की बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है, तो वहीं के जो प्रोफेसर है उनको ये अवार्ड दिया गया है। और ये अवार्ड किसके द्वारा दिया गया था? Society of tropical agriculture association के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट देखते हैं। Uttarakhand गवर्नमेंट ने 240 मतलब 240 मरीनो शिप को ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट कर, इंपोर्ट की है। देखिए एक मरीनो नाम की शिप है, सॉरी ये शिप नहीं ये शीप होगा, S H double E P, ठीक है, भेड़, मतलब भेड़ की बात करी गई यहाँ पे। Uttarakhand ने 240 मरीनो जो हम वहाँ की शीप है ऑस्ट्रेलिया से मंगाई है और क्या करें वो इसलिए मंगाई है ताकि वहाँ वहाँ Uttarakhand की ब्रीडिंग को इम्प्रूव हो सके, इम्प्रूव कर सके, ठीक है। जो मरीनो शीप है आपको बहुत सारा वूल प्रोवाइड करती है और ये इसलिए मंगवाई जा रही है ताकि अपने एरिया की ब्रीडिंग को वो इम्प्रूव कर सके Uttarakhand. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Uttarakhand का पहला डिजिटल रेडियो स्टेशन लॉन्च हुआ है जिसका नाम है ओहो रेडियो। अगर क्वेश्चन आ सकता है Uttarakhand का पहला डिजिटल रेडियो का नाम क्या है, वो है ओहो रेडियो। क्या है Uttarakhand के पहले रेडियो? ओहो डिजिटल जी देखिए बात हो रही है यहाँ पे डिजिटल रेडियो स्टेशन की जो नेट से चले, इंटरनेट से चलेगा और इसे स्टैब्लिश किया गया है आरजे काव्या के द्वारा, आरजे काव्या के द्वारा। और ये जिनका एक्चुअल नाम क्या है? कविंदर सिंह मेहता। क्या नाम है? कविंदर सिंह मेहता। क्वेश्चन आ सकता है, ओहो रेडियो कहाँ, ओहो रेडियो एक डिजिटल रेडियो स्टेशन है और ये कहाँ लॉन्च है? तो क्वेश्चन आएगा, आंसर आएगा Uttarakhand में हुआ है और इसको स्टैब्लिश किया गया आरजे काव्या के द्वारा किया गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए जो देवल देवलसारी रीजन है वो डिक्लेयर किया गया है फ़र्स्ट बायोडाइवर्सिटी साइट के तौर पे Uttarakhand की। Uttarakhand, ये अब देखो क्वेश्चन आ सकता है कि जो देवल फ़र्स्ट बायोडाइवर्सिटी साइट Uttarakhand की कहाँ है, तो वो कहाँ होगी? देवलसारी रीजन में होगी। देवलसारी रीजन को Uttarakhand का पहला बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डेवलप किया गया जाएगा और ये टिहरी गढ़वाल में। कहाँ है ये देवलसारी रीजन? टिहरी गढ़वाल में में है। और बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट को इंडियन गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है। कौन करती है? इंडियन गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है और इसे बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 के अंदर डिक्लेयर किया गया है। किसके अंदर किया गया है? बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 के अंदर डिक्लेयर किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक जी नैना अधिकारी ने फ़र्स्ट पोजीशन सिक्योर की है women's boater cross pro competition में। किसमें? नैना अधिकारी जी ने women's boat cross pro competition में क्या के फ़र्स्ट रैंक हासिल करी है और जिस वो कहाँ ये कंपटीशन गंगा के कयाक फेस्टिवल 2022-21 में हुआ था। ये जो कंपटीशन वो किसमें था? गंगा के कयाक फेस्टिवल 2021 में हुआ था, ठीक है। और ये कब तक चला था? 17 से 19 फैब तक चला था। और ये फेस्टिवल Uttarakhand टूरिज्म डेवलपमेंट के काउंसिल के द्वारा ऑर्गेनाइज करा गया था। कहाँ ऑर्गेनाइज कराया गया था? ऋषिकेश में। कहाँ ऑर्गेनाइज करा था? ऋषिकेश में। और जो कयाकिंग ऋषिकेश का फ़ेमस एडवेंचर स्पोर्ट्स है, ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है ऋषिकेश का फ़ेमस एडवेंचर स्पोर्ट्स कौन सा है, तो वो है कयाकिंग। और ये पॉपुलैरिटी गेन कर रहा है अमंग टूरिस्ट के बीच में, ठीक है। देखिए बहुत क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो इसको देखिएगा ज़रूर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निजमुल्ला वैली को एडवे देखिए निजमुल्ला वैली को एडवेंचर टूरिज्म के लिए प्रमोट किया जाएगा और ये रिमोट वैली है। देखिए क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी वैली को Uttarakhand के द्वारा प्रमोट किया जा रहा है एडवेंचर टूरिज्म के तौर में, तो वो होगी निजमुल्ला वैली होगी। और ये जो वैली है ये कौन सी है? ये रिमोट वैली है और ये कहाँ है? चमोली डिस्ट्रिक्ट में लाई करती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। संस्कृत इंस्क्रिप्शन की ईंटें मिली हैं अश्वमेध साइट पर, जो किसमें लिखी गई है? ब्राह्मी लिपि में फाइंड की गई हैं और ये अश्वमेध साइट है देहरादून डिस्ट्रिक्ट में। देखिए कुछ ईंटें मिली गई थी, मिली गई थी, उसमें ना ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा गया, लिखा था और वो अश्वमेध साइट पे थे। क्वेश्चन आ सकता है अश्वमेध साइट कहाँ है, तो वो कहाँ है हमारी देहरादून डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ है? देहरादून डिस्ट्रिक्ट में। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी जो कौन सी साइट पे हमें संस्कृत इंस्क्रिप्शन में कुछ ईंटें मिली गई हैं जो जिसमें ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा गया, तो वो होगी अश्वमेध साइट होगी और वो कहाँ है? देहरादून में। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अमिताभ बच्चन जी को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है Uttarakhand के टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए। और ये जैसे उन्होंने गुजरात के टूरिज्म को प्रमोट किया था, उसी को देख के अमिताभ बच्चन जी को Uttarakhand का के टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। और जो अब अमिताभ बच्चन एक रियलिटी शो को होस्ट करेंगे जिसका नाम है Uttarakhand hundred days in heavens. ठीक है, देखिए क्वेश्चन आ सकता है। और ये क्या है कि अमिताभ बच्चन क्या है, ब्रांड एम्बेसडर है और किसके लिए बनाया गया ब्रांड एम्बेसडर? टूरिस्ट के, टूरिज्म के प्रमोशन के लिए बनाया गया है। और जो अमिताभ बच्चन है वो क्या करेंगे, दूसरा क्वेश्चन आएगा कि जो Uttarakhand की गवर्नमेंट ने प्रमोट करने के लिए एक उत्तरा अमिताभ बच्चन उसको रियलिटी शो को होस्ट करेंगे, उसका रियलिटी शो का नाम होगा Uttarakhand hundred days in heavens, H E A V E N S. ठीक है, तो ये टीवी पे आएगा ये जो शो होगा और ये Uttarakhand के टूरिज्म के प्रमोशन के लिए है और अमिताभ बच्चन के द्वारा होस्ट किया जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है Uttarakhand के हंड्रेड डेज इन हेवन किसके द्वारा होस्ट किया जाएगा? अमिताभ बच्चन के द्वारा होस्ट किया जाएगा। और ये क्यों करा जाएगा? टूरिज्म के प्रमोशन के लिए किया जाएगा। और इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन होंगे? अमिताभ बच्चन होंगे। चलिए सॉरी सॉरी इस बार स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी को यूथ कॉन्शियस कॉन्शियसनेस डे के रूप में मनाया जाएगा। देखिए क्वेश्चन आ सकता है कि कौन से लीडर हैं जिनकी, कौन से पर्सन है जिनकी बर्थ एनिवर्सरी एक यूथ कॉन्शियसनेस डे के द्वारा मनाई जाएगी, तो वो है क्या है हमारे, वो है स्वामी विवेकानंद जी। इस साल स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी को यूथ कॉन्शियसनेस डे के रूप में मनाया जाएगा। I hope हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर कोई भी ओपिनियन है तो उसको ज़रूर हमें कमेंट करके बताएँ। और देखिए अगर आपका कोई भी क्वेरी है Uttarakhand Uttarakhand से के टेस्ट सीरीज से रिलेटेड या पेड ग्रुप से रिलेटेड, तो आप हमारे ऊपर दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं। और हमारा जो पेड ग्रुप है हिंदी इंग्लिश दोनों में चलता है। और हमारा जो टारगेट फॉर IQ चैनल है ये आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, thank you so much.